जाली में पूरी फुरे मिश्चा पर चर्चा का वीशे बना हुआ है क्या क्या चाहेंगी कि इतने कुशी हो रही है उस फिल्म को लेकर ड्रीम सीटी मुंबई और एक चर्चा का वीशे बना हुआ है जो हाली में अभी अच्छा था पती सिवाजी एवाड फंक्शन और काफी सफल एवाड फंक्शन रहा ये दोडो विशे को आप कैसे एक्स्प्रेंट करेंगे और कैसे आप इस चीज को ले और केतना चुनोती भरा रहा ये आपका सफल राजी कुछ से पहले अग neutrापा फीडGS मेडिया को तुछ स्जी ट्र वेटी सिवाजी सिवाजी हो एक आभड है सिक्स मान पहले मैं हूण पर सुरू किया था आज मेरा सक्सेस वा तो मेरा सब मेडियू एक原़व warpोड अज चिनको हमेड़न दिरें ओवी आह सा ओथ सि 마ंद थांक्यू, और मेरी फिल्म है डिर्म सिटी मुंबई, जो फिल्म मैंने बनाया आप सभी के आशिब बात से, डड़ी ममी के आशिब बात से, फिल्म का नाम है डिर्म सिटी मुंबई, ये फिल्म बंबई की बेस के उपर है, कैसे लोग फिल्म नायन में आते हैं, कैसे लोग फ होता है उसके अंदर, उसके उपर पुरी फिल्म है, डिर्म सिटी मुंबाई मेरा डिर्म है, मेरा डिर्म पोजेक्ट है, वो कुछ ही दिन मेंगी फिल्म आने वाल है, पुरी इंडिया में रिलिज हो रहा है, और मैं शाहतों मेडिया, आप लोग छोटा से गरीव आदमी अब प्रीज इसको देखाएए, क्योंकि आव लोग के बिना मैं अधिरा हूँ, बहुत खुपसरोत खुपसरोत में गाना है, जिसमें उदीज जी गाना गाया, शावाब साबरी गाना गाया, शायद मनिया गाया, संचीत सकड गाना गाया, सुनो रावने गाना गाया, इस और दमोदर राव जी ने, बहुत अच्छे इसमें जितनी भी काम किया था, चाहे वो एक्टर सो, चाहे स्पोर्ट बोई हो, चाहे टेकिनिशन, कितनी भी लोग है, इन सभी ने इतना खुबी से इन लोग काम किया, उसकी बज़े से मेरी फिल्म चर्चे है और आज रिलिज होने जा रहा है तो थांक्यू मीडिया और थांक्यू मेरे टेक्निशन टीम और चट्रपी सिवाजी गोड़ अवर्ड जो मैंने सुरू किया है यह एक योद्धा है और हम लग भी उसकी पीछे पीछे लगा है जिस मिट्टी पे आया हूं मैं एक कच्रा चुनने से लेके यहा कता है और करम भूमी मेरे महारस्टा है तो मेरे मन में था जबी भी कुछ करू तो मैं यहाँ पे एक आवर नाइट करू उनकी नामों से तो आज मेरे सफल हुआ और आप लोग ने सबने महबद दिया और थांक्यू कमल ची जोनने मुझे बहुत साथ दिया है कमल खान और जिनके वाइसे मेरा शो नहीं होता तमाम लोग है बहुत सरे लोग है बहुत सरे मीडिया है साथ दिने के बाद मेरा शो सेक्सिस हुआ चत्रपती सिवा जी एवाड की बात करें को उसमें अनोख्रा चीज नजर आई अबर के आई तो यह कि कई कैटेग्रीज को नया रूप दिया गया था क्या कैटेग्री जाएसे थे और ऐसे कला कारों को एवाड दिया गया जिनों ने पूरी जिंदगी फिल्म इंडस्टी म अबर को एक साथ जोड़के उनका आवर्ड दिया जा और वो मेरे मन में आया था सिक्स मन पहले और सिक्स मन में चल रहा था लेकिन मेरा दो दिन पहले मेरा चेंज हुआ मेरा था मलाड में था शो मेरा नाम ताहिर कमाल खान है सबसे पहले में पूरे भरत को अस्सलाम अलेकुम आदा आप सस्तीकाल नमस्कार कहना चाहता हूँ और आप सब का शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ हिंदुस्तान के अंदर आज की डेट में जो चल रहा है पाकिस्तानी कलाकार हिंदुस्तानी कलाकार बहुत कंभी रवस्ता है जो चल रही है जैसे भी सलमान कान साब ने का पाकिस्तानी लोगों को यहाँ पर काम करने दो या कहीं का भी एक्टर होस को यहाँ पर काम करने द यह बहुत बड़ी दूइदा है जबके हमारे हिंदुस्तान में 125 क्रोड जन्संकिया है यहां पर एक से कलाकार है हिंदुस्तान में और बियोन हमारी फिल्म रस्षी में लाखो क्रोडों लोग इस्ट्रगल कर रहे हैं कलाकार की कमी नहीं है तो I have a thinking के सलमान भाई को या करण ध़न जोहर को या जो भी है फिल्म रस्षी के लोग हमारे हिंदुस्तान के लोगों के उपर उनको घोपार्वर फरमाना चाहिए धैसार सब देखा मेरे जान तूरी जग में कहीं नहीं है दूसरा हिंदुस्तान तो यह हो हिंदुस्ताने हैं फिर देश के लिए हमेशा एक साथ में जुठ ऑगे बढ़ना है अच्छा आपने मेरी फिल्म आ रही है आने वाली फिल्में मेरी देख यहँग tips था ओस्टर में सबसे पहले मुझे re android दिया और अभी मेरी आने वाली फिल्म जू है दिली बस दिल्ली बस फिल्म आपने सुना होगा एक यूणिवर्सल केस था जो दिली में एक बस के अंदर गिनोनी घटना होई थी एक लड़की के साथ छे लड़कों ने बलतकार किया था वो रियल आधारित घटना पर फिल्म बनी है उस फिल्म के डिरेक्टर है हमारे हाई शारिक मिनाच जो पहले भी काफी फिल्में बना चुके हैं जिनके आने वाले फिल्म थी चांद बुझ गय यह उनकी फिल्म है और इस फिल्म से हमें एक कलाकार होने के नाते बहुत उमीद है क्योंकि गला में चोदा साल करना अपने आप में एक बहुत बड़ी चनोती थी हमारे लिए जो हमने नेवाया क्योंकि हिंदुस्तान में हर किसी के घर में एक मा भेन होती है वो जब हम वो शूटिंग कर रहे थे तो हमको बहुत रोना आता था बहुत दुख होता था लेकिन बहुत मज़ा आया वो फिल्म करके और वो फिल्म देखके हिंदुस्तान के हर व्यक्ति की आगे खुलेंगी यह फिल्म एक ऐसी है कि इसको पूरा वर्ल्ड देखना चाहिए और पूरा वर्ल्ड में इसको टैक्स-फिरी होना चाहिए जो इसमें कहानी में रियल कहानी दिखाई है जो गटना पर अधारी थी यह फिल्म है और इसको शो किया गया है तो मैं तो यह चाहता हूं बात में जो मलूम पड़ा कि यह कहानी अचानक में धोके से गल्ती से इन क्योंकि हिंदुस्तान का कहीं का भी दुनिया का कोई भी व्यक्ति इस तरह की घटना को अंजाम ना दे सके